तो नमस्कार, फिर से आपका स्वागत है हमारे YouTube channel technical Aman में। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि Sico जो है वो आने के तुरंत बाद क्यों बंद हो गया और Sico का गेम जो है वो कब तक फिर से आ सकता है, इन दोनों के बारे में हम बात करेंगे। वीडियो ज़्यादा लंबा नहीं होगा और सारे जो बातें होगी वो फैक्ट के साथ होगा, यानी कि सबूत के साथ होगा, तो वीडियो को एंड तक देखो। सबसे पहले बात कर लेते हैं कि Sico गेम जो आते ही तुरंत क्यों बंद हो गया, Sico को क्यों बंद कर दिया गया। तो हम आपको बता दें कि उन्होंने ऑफिशियल जो है अपने ट्विटर हैंडल पे पोस्ट करते हुए लिखा है कि उनको जो उम्मीद थी वो चार घंटे में सिर्फ दस हज़ार डाउनलोड्स की थी और उन्होंने बताया है कि जो डा, जो डाउनलोड का लिमिट था बेटा वर्जन का वो सिर्फ चार घंटे तक का ही था और उन्होंने सोचा था कि चार घंटे में सिर्फ दस हज़ार डाउनलोड्स ही होगी, जिसके कारण उन्होंने सिर्फ दस हज़ार डाउनलोड्स यानी दस हज़ार यूज़र के हिसाब से सर्वर को सर्वर को एक्टिव किया था। लेकिन उनको उम्मीद से पाँच गुना ज़्यादा यानी कि पचास हज़ार के आसपास में यूजर्स मिल गए, पचास हज़ार से ज़्यादा डाउनलोड्स मिल गए, वो भी चार घंटों के अंदर, जिसके कारण उनके सर्वर पे बहुत ज़्यादा लोड पड़ा और उसके कारण उनका सर्वर जो है वो क्रैश हो गया और इसी कारण उनको तुरंत गेम को बंद करना पड़ा। ऐसा उन्होंने ऑफिशियल अपने ट्विटर हैंडल पे बताया है, जैसे कि आप बगल में ये पोस्ट भी देख पा रहे होंगे। दूसरा रीज़न जानते हैं कि क्यों इनको बंद कर दिया गया। दूसरा रीज़न भी इसी से रिलेटेड है, क्योंकि जैसे सर्वर पे बहुत ज़्यादा लोड पड़ा उनका गेम सही से वर्क नहीं करने लगा, बहुत सारे ग्लिचेज आने लगे, बंदा वह सही से काम नहीं कर पा रहा था, कंट्रोल्स वगैरह सही से काम नहीं कर पा रही थी, गेम फंसने लगा था। जैसा कि अगर आपने गेम खेला होगा तो देखा भी होगा, या अगर आपने नहीं देखा है तो हमारा गेम प्ले वीडियो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहाँ देख सकते हो कि गेम काफ़ी ज़्यादा फंस रही थी। ओवरलोडिंग होने के कारण ही गेम बहुत ज़्यादा फंसा और इसी कारण उसमें बहुत सारे बग्स मिले और बहुत सारे ग्लिचेज भी मिलने लगे। इसी के कारण तुरंत गेम को बंद कर दिया गया और सारे बग्स वगैरह और जो भी ग्लिचेज थे उन्हें नोटिस कर लिया गया है और उन्होंने पोस्ट करते हुए बताया है कि वो स्ट्रॉन्गर यानी कि फिर से काफ़ी मजबूती से जो भी ग्लिचेज वगैरह है सभी को ठीक करके वापस लौटेंगे। इन्होंने उन्होंने ऑफिशियल अपने ट्विटर हैंडल और इंस्टाग्राम पे पोस्ट करके बताया है। तो ये रीज़न थी जिसके कारण Sico गेम को तुरंत बंद कर दिया गया। तो अब बात कर लेते हैं कि Sico game कब तक आ सकता है। तो हम आपको बता दें कि गेम पूरी तरह से तैयार नहीं थी। गेम का जो एक प्ले स्टोर का प्री रजिस्ट्रेशन का वैलिड टाइम होता है जो कि तीन महीने का था और वो इनका टाइम ख़त्म होने वाला था। अगर वो इस गेम को लॉन्च नहीं करते तो उनके जो भी रजिस्टर्ड यूजर्स थे जो कि लगभग एक लाख के आसपास था, उन सभी को हटा दिया जाता और फिर उन्हें गेम को भी प्ले स्टोर से हटा दिया जाता। इसी के कारण उनको गेम को फिर से अपलोड करना पड़ा और इसी के कारण गेम अच्छी तरीक़ा से प्रिपेयर्ड नहीं हो पाया।
तो अब उनका काम भी हो गया, अब गेम अपलोड भी हो गया और अब प्ले स्टोर का टर्म भी हट गया है और अब वो गेम को सही ढंग से बनाएंगे और काफ़ी अच्छा से, जैसा कि उन्होंने डिस्कॉर्ड में बताया है कि गेम का जो है जायरो वगैरह भी आएगा गेम में और जो बहुत सारे मैप्स भी आने वाले हैं। तो हो सकता है मेरे हिसाब से गेम जो है वो दो महीने बाद यानी कि पंद्रह अगस्त के आसपास में लॉन्च किया जा सकता है। आपको क्या लगता है कब तक गेम गेम लॉन्च किया जा सकता है, कमेंट करके बताओ। अगर वीडियो पसंद आया है तो एक छोटा सा लाइक कर दो और एक सब्सक्राइब कर दो और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए घर में रहे, सेफ रहे।